दोस्तों, मैं अपने इंजीनियरिंग के सेमेस्टर एग्जाम में आखिरी के केवल सात आठ दिन ही पढ़ता था और मेरे मार्क्स थियरीज में हर बार मेरे क्लास के टॉपर्स के बराबर आया करते थे। और यह टॉपर्स भी वह लड़कियां होती थी जिन्होंने पूरे सेमेस्टर में छः महीने तक अच्छे से लग कर पढ़ाई की होती थी, सारे असाइनमेंट सबमिट किए होते थे, प्रॉपर नोट्स बनाए होते थे। तो अब इस पॉइंट पर आकर आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं केवल छः सात दिन पढ़कर थियरीज में टॉप इसलिए भी कर पा रहा था क्योंकि मेरा दिमाग कहीं ना कहीं पढ़ने में बहुत ज़्यादा तेज हो। तो मैं आपको बता दूं कि मेरे भी क्लास टेंथ में मैथ के एग्जाम में बहुत मेहनत करने के बाद भी हंड्रेड में से केवल थर्टी फाइव मार्क्स ही आ पाए थे। अब आप अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हो कि उस टाइम पर मेरा दिमाग पढ़ने में कितना ज़्यादा कमज़ोर था। मैं अपने सेमेस्टर के एग्ज़ाम में बहुत कम पढ़कर भी ज़्यादा मार्क्स इसलिए ला पा रहा था क्योंकि एक बार class 12 में मेरे मैथ के टीचर बख्शी सर ने मुझे कुछ ऐसे tricks बताए थे जिन्हें फॉलो करके मैं केवल छः सात दिन पढ़कर भी टॉप कर पा रहा था। इनफैक्ट मुझे यह लगता है कि जो भी कोई इन tricks को जान ले और इसको फॉलो कर ले तो वो अभी आखिरी के केवल सात आठ दिन या एक महीने पढ़कर भी ना ही केवल अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकता है बल्कि टॉप भी कर सकता है। और इस video में मैं आपके साथ अपने सर द्वारा बताए गए उन्हीं tricks को शेयर करने वाला हूँ, जिसमें से सबसे पहला ट्रिक है कि find the most important questions. इसमें अब आपको क्या करना है कि आप जो भी एग्जाम देने वाले हो सबसे पहले आपको उस एग्जाम के पिछले पाँच छः साल के पेपर्स को इकट्ठा करना है। जैसे कि मान लो आप 2022 में एग्जाम देने वाले हो तो आपको 2016 से 2021 तक के क्वेश्चन पेपर्स को कलेक्ट करना है। और आजकल तो यह मार्केट में और नेट पर इजीली अवेलेबल। और अब आपको क्या करना है कि मान लो 2021 के एग्जाम में 10 क्वेश्चंस आए थे, तो अब आपको उन सारे 10 क्वेश्चंस को किसी पेज पर नोट कर लेना है। और अब उसके बाद आपको उससे पिछले यानी कि 2020 के क्वेश्चंस के पेपर लेने हैं। और मान लो कि उसमें 10 क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि 2021 के एग्जाम में भी आए थे, तो अब आपको जहाँ पर आपने सारे 2021 के क्वेश्चंस को नोट किया है उसमें से उन 5 क्वेश्चंस को जो कि दोनों पेपर में कॉमन है उस पर टिक कर देना है और 2020 के बचे 5 नए क्वेश्चंस को उसी लिस्ट में उतार देना है। मतलब कि अब आपके पास टोटल 15 क्वेश्चन और 5 टिक लगे हुए क्वेश्चंस हो गए। ठीक ऐसा ही आपको 2019 का पेपर लेना है और जो क्वेश्चन 2020 या 2021 में आया है उन क्वेश्चंस को टिक करना है और बाकी बचे नए क्वेश्चन को उसी लिस्ट में उतार देना है। मीन्स कि हर बार आपको रिपीटेड क्वेश्चन को टिक करना है और नए क्वेश्चन को उतारते जाना है। ठीक यही चीज़ आपको 2016 तक के पेपर के साथ करना है। और आखिरी में आपके पास 25-30 क्वेश्चन की एक लिस्ट होगी, जिस क्वेश्चन पर जितना बार टिक लगा होगा वह क्वेश्चन उतनी बार एग्जाम में आया होगा। और आपको अपना ज़्यादा फोकस ज़्यादा टिक लगे वाले क्वेश्चन पर ही करना है। और इस तरीके से अब आपको उन सारे 25-30 क्वेश्चंस को तैयार कर लेना है। लेकिन फिर बात फंस जाती है कि इतने ज़्यादा क्वेश्चंस हम इतने कम समय में तैयार करेंगे कैसे। तो इसके लिए हम समझते हैं पॉइंट नंबर 2 कि 3 effective step to prepare questions properly. अब आपको इसमें फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है कि आपको उन क्वेश्चन को याद नहीं करना है, बल्कि आपको उसे स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझना है कि कौन सा पार्ट कैसे और किस तरीके से वर्क करता है। और इसको जल्दी समझने के लिए आप उस क्वेश्चन से रिलेटेड फिगर को आप पहले ही तैयार कर लो। हाँ, अब यहाँ पर हो सकता है कि उस आंसर को समझने के लिए आपको किसी दूसरे पार्ट को भी समझना पड़े, तो इस चक्कर में आपको उसे रटना नहीं है, बल्कि आपको उसे भी समझना ही है, क्योंकि एग्जाम के प्रेशर में आकर याद की हुई चीज़ें भूल सकती, लेकिन समझी हुई चीज़ें नहीं भूलती। सेकेंड स्टेप में आपको आपने जो कुछ भी समझा है उसे आंख बंद करके मन में स्टेप बाय स्टेप विजुअलाइज करना है, जैसे कि वह चीज़ आपके सामने ही हो रही हो। जैसे कि अपने टाइम पर ट्वेल्थ में मैं ट्रांसफार्मर को ऐसे विजुअलाइज करता था कि प्राइमरी कॉइल में करंट गई, उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ, वह मैग्नेटिक फील्ड सेकेंडरी कॉइल के पास पहुंचा, जिसके कारण सेकेंडरी कॉइल में भी करंट प्रोड्यूस हुआ, और इस तरह ट्रांसफार्मर वर्क करता है, जिसके कारण यह चीज़ मुझे अभी तक याद है। और थर्ड स्टेप में आप चाहे जो भी क्वेश्चन के आंसर पढ़ो या कोई टॉपिक पढ़ो, हर बार उसमें कुछ न कुछ एक दो लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता ही है। तो अब आपको उन इंपॉर्टेंट लाइंस का एक छोटा सा नोट्स बना लेना है, या फिर उसे आप बुक में भी टिक कर सकते हो और उसे आप याद कर लो। अब एग्जाम में जब वो क्वेश्चन आए तो आंसर में वह पॉइंट हाईलाइट करके लिखो। अब इससे ऑटोमेटिकली टीचर की नज़र उन पॉइंट पर जाएगी और पॉसिबल है कि वह पूरा आंसर ना पढ़े और आपको फुल मार्क्स दे दे। जैसे कि अपने क्लास टेंथ में हिस्ट्री के एग्जाम में मैं डेट्स जरूर याद करता था और एग्जाम में इसे ब्लैक पेन से हाईलाइट करके लिखता था, जिससे कि अगर मेरा वह क्वेश्चन गलत भी होता तो टीचर ध्यान नहीं देते। उन्हें लगता कि जब बच्चे को डेट्स याद है तो यह आंसर भी याद होगा ही, और मुझे फुल मार्क्स मिल जाते थे। अब अगर आपने इतना काम कर लिया तो आपने एग्जाम पेपर के 70% हिस्से को तैयार कर लिया। लेकिन मैंने पहले ही बताया था कि आपको केवल अच्छे मार्क्स नहीं लाने, आपको एग्जाम में टॉप करना है। तो इसलिए अब आते हैं तीसरे पॉइंट पर कि know little but know everything. अब आपको इसमें क्या करना है कि आपको जो कोई भी एग्जाम देना है, सबसे पहले आपको उस एग्जाम का syllabus ओपन करना है, जो कि बेसिकली बुक के स्टार्टिंग में ही सेकेंड या थर्ड पेज पर दिया होता है। उसमें कई सारे टॉपिक्स होते हैं, जैसे कि क्लास ट्वेल्थ के केमिस्ट्री में चैप्टर टू के syllabus में आप देख सकते हो कि types of solution, solubility of gases, colligative properties, ऐसे ही आपको syllabus के सारे टॉपिक्स को नोट करना है और उसे भी तैयार कर लेना है। अब मुझे पता है कि आप अभी ये सोच रहे होगे कि मैं इतने कम टाइम में इतने सारे टॉपिक्स को तैयार कैसे कर सकता हूँ। तो आपको तैयार करने को कहीं कौन रहा है, मतलब कि आपको उन टॉपिक्स के डायग्राम और डिफिनेशन को ही बस समझना है, ज़्यादा डीप में नहीं जाना है। और इसको आप अगेन मैंने जैसा कि पॉइंट टू में बताया, आप वैसे तैयार कर सकते हो। अब इससे क्या होगा कि मान लो एग्जाम में कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जो पिछले पाँच छः सालों से नहीं आया, तो चूंकि आपने syllabus में आने वाले सारे टॉपिक्स को हल्का हल्का पढ़ा है तो आपको उस क्वेश्चन के बारे में भी हल्की हल्की नॉलेज होगी। हाँ, अब ये टोटली डिपेंड करता है कि आप उस क्वेश्चन के आंसर को लिखते कैसे हो, और इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ।
तब इस ट्रिक को फॉलो करने के बाद आपका बचा हुआ थर्टी परसेंट हिस्सा भी तैयार हो गया, लेकिन अभी भी आपका ओवरऑल Percentage कम ही आएगा, जैसे कि मेरा class 12th में आया था, क्योंकि आपको ट्रिक फोर के बारे में नहीं पता, जो कि है कि easy subject are the mark scoring subject. दोस्तों कई बार क्या होता है ना कि हम इन हार्ड सब्जेक्ट जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इन सबको पढ़ने के चक्कर में इतना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं कि हम अपना फोकस कभी भी आसान सब्जेक्ट्स जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, सोशल साइंस, इन सबको पढ़ने में करते ही नहीं, इसे नेग्लेक्ट कर देते और फिर इसे हम एग्जाम के दो तीन दिन या फिर एक हफ्ते पहले ही उठाते, जबकि यही सब्जेक्ट हमें ज़्यादा मार्क्स दिलाते, हमारे ओवरऑल Percentage को बढ़ाते। आइए इसको हम एक एग्जाम्पल के हेल्प से समझते हैं कि जैसे कि मान लो आप रोज़ केवल पंद्रह मिनट के लिए केमिस्ट्री पढ़ते हो तो शायद आप केमिस्ट्री में पास भी ना हो पाओ, लेकिन अगर आप रोज़ केवल पंद्रह मिनट के लिए हिंदी पढ़ोगे तो डेफिनेटली आप नाइन्टी से ज़्यादा स्कोर करोगे। तो सबसे पहले आपको इन आसान सब्जेक्ट्स को स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि जितनी मेहनत आप अदर सब्जेक्ट में करके पास भी नहीं हो सकते, उतनी मेहनत में आप इस सब्जेक्ट में टॉप कर सकते हो, और जिससे कि आपका ओवरऑल Percentage भी बढ़ेगा। और एक्चुअली में मैंने भी यही गलती अपने class 12th में की थी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ पढ़ने में मैं इतना ज़्यादा बिजी हो गया था कि एट द एंड मेरा तीनों सब्जेक्ट में 85 से ऊपर आया, लेकिन हिंदी इंग्लिश में मेरे 75 मार्क्स से भी नीचे आए, जिसके चलते मेरा अच्छा खासा ओवरऑल Percentage गिर गया था। अब चूंकि आपने video को यहाँ तक देखा तो मैं आपको एक और बोनस टिप देना चाहूँगा कि जब भी मान लो आप एक घंटे के लिए पढ़ो तो आप अगले पाँच मिनट तक आंख बंद करके ज़रूर सोचो कि आपने अगले एक घंटा क्या पढ़ा। हाँ, स्टार्टिंग में प्रोसेस थोड़ा डिफिकल्ट होगा, पेनफुल होगा, लेकिन इसे आप जितनी बार करोगे हर बार आपके दिमाग की याद रखने की कैपेसिटी बढ़ेगी और आप ज़्यादा कुछ पढ़ा हुआ याद रख पाओगे। और आप इसे केवल 21 दिन करके इसमें फ़र्क देख सकते हो। तो इस video में हमने चार बातें सीखी। पहली कि आपको पाँच साल के पेपर में से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सेलेक्ट करना है और उसे तैयार करने के लिए हमने तीन मेथड देखे। पहला कि हमें उसे याद नहीं करना है, उसे स्टेप बाय स्टेप समझना है। दूसरा कि समझने के बाद उसे हमें आंख बंद करके विजुअलाइज करना है। और तीसरी बात कि हर क्वेश्चन में एक दो इंपॉर्टेंट लाइन होती है जिसका हमें नोट्स बनाकर उसे याद करना है। तीसरे पॉइंट में हमने देखा कि हमें अपने syllabus के सारे टॉपिक्स के फिगर्स को, डायग्राम्स को, डेफिनेशंस को तैयार करना है। और फोर्थ पॉइंट में हमने देखा कि हमें अपना फोकस इजी सब्जेक्ट पर भी करना है, क्योंकि यही सब्जेक्ट एट द एंड हमारे ओवरऑल Percentage को बढ़ाते हैं। अब हालांकि दोस्तों class 12th के मैथ के एग्जाम में मैंने हंड्रेड में से नाइन्टी फाइव मार्क्स पाए और यह सब मैंने रोज़ केवल एक घंटा पढ़कर ही किया। अब यह मैंने कैसे किया है सब डिटेल में मैंने इस video में बताया। आप चाहो तो इस video पर क्लिक करके भी इसे देख सकते हो। धन्यवाद।